बिहार आईटीआई प्रवेश परीक्षा का ये प्रश्न है। आज हम साइंस की बात करेंगे। तो पहला प्रश्न है, एक मोटर चालक 150 किलोमीटर की दूरी 50 किलोमीटर प्रति आवर की गति से तय करता है और वापस में यही दूरी 30 किलोमीटर प्रति आवर की गति से तय करता है। पूरी यात्रा की औसत गति कितने किलोमीटर प्रति आवर होगी? तो इसे किस प्रकार बनाया जाए यही आप सोच रहे होंगे, तो हम इसे बना के आपको दिखा देते हैं। ये देखिए, यहाँ पे इसकी यात्रा दी हुई है। पूरी यात्रा की औसत गति कुल दूरी बाय कुल समय होता है। तो कुल दूरी हमारा हो गया तीन सौ बाय आठ, तो हमारा आंसर है सैंतीस दशमलव पाँच किलोमीटर प्रति आवर। दूसरा प्रश्न हमारा है, निम्न में से किस प्रणाली में विद्युत का मात्रक एम्पियर होता है? तो विद्युत का मात्रक एम्पियर एसआई प्रणाली में होता है। तीसरा प्रश्न है, निम्न में से दूरी का मात्रक नहीं है। तो मीटर होता है, सेंटीमीटर होता है, फुट होता है, लेकिन न्यूटन नहीं होता है। तो डी हमारा आंसर है। विस्थापन का मात्रक होता है, ये हमारा चौथा नंबर प्रश्न है। विस्थापन का मात्रक होता है, तो विस्थापन का मात्रक मीटर होता है। बी नंबर इसका आंसर होगा। पांचवा नंबर हमारा प्रश्न है, किसी वृत्ताकार पथ पर घूमने वाली वस्तु की चाल होगी। तो एक वृत्त है, इसे हम इस प्रकार से समझ सकते हैं, एक वृत्त है तो वृत्त का जो परिधि होता है वो होता है आपको टू पाई आर, और ये बोल रहा है उसकी चाल होगी, तो चाल बराबर होता है दूरी बाय समय। तो दूरी तो हमारा परिधि के बराबर होगा, तो टू पाई आर, और चाल हमारा समय होगा यानी टी, तो two pi R by T, यानी इसका आंसर ए होगा। छठा नंबर प्रश्न हमारा है, वाहनों में लगे ओडोमीटर से क्या मापे जाते हैं? तो आपको स्पीडोमीटर से चाल मापा जाता है और ओडोमीटर से आपको दूरी मापा जाता है। तो हमारा छठा नंबर प्रश्न का आंसर होगा ए। अब हमारा सातवां नंबर प्रश्न है, किसी गतिशील पिंड का वेग आधा करने से उसका संवेग हो जाएगा। तो जब हम किसी का जब हम संवेग आधा करेंगे तो वेग आधा हो जाता है। तो यहाँ पे बोल रहा है वेग को आधा किया जाए तो हमारा संवेग भी आधा होगा, यानी हमारा आंसर ए होगा।
अब हम आठवां नंबर प्रश्न पर जाते हैं, जहाँ पे ये बोल रहा है कि एक चालक अपनी कार को पहले 1.8 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर की दर से त्वरित करता है, फिर 1.2 मीटर स्क्वायर की दर से त्वरित करता है। इंजन द्वारा आरोपित बलों का अनुपात क्या होगा? इसका हम अब आपको आंसर बताते हैं कि ये किस प्रकार से बना है। अब नंबर हमारा प्रश्न था, ये देखिए F बराबर एम ए होता है, तो F one by F two बराबर A one by A two, तो यहाँ पे वन दशमलव आठ M by S square by one दशमलव two M by S square, तो यहाँ पे आपको आ जाएगा आंसर तीन अनुपात दो। तो संतावन का आपका आंसर है डी, तीन अनुपात दो। नौवां नंबर हमारा प्रश्न है, एक मनुष्य एक दीवार को धकेलता है तथा इसको विस्थापन नहीं कर पाता है तो वह किस प्रकार का बल कार्य करेगा? जब हम किसी को धकेलते हैं तो धनात्मक कार्य करते हैं परंतु अधिक नहीं, तो हमारा आंसर होगा बी। दसवां नंबर प्रश्न है, जूल का मात्रक है, तो जूल में हमारा आ जाता है सॉरी ऊर्जा का मात्रक क्या होता है? ऊर्जा का वही मात्रक होगा जो कार्य का मात्रक होता है। कार्य बराबर होता है बल गुणे विस्थापन, यानी एफ एम। तो एफ जो है सो बल का मात्रक होता है न्यूटन, और विस्थापन का मात्रक होता है मीटर। तो न्यूटन मीटर होता है कार्य का मात्रक, और वही होता है ऊर्जा का न्यूटन मीटर। हमारा ए नंबर है, ए नंबर हमारा आंसर है। ये दस था जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट है आईटीआई प्रवेश परीक्षा के लिए। ये दस आप सही ढंग से याद कीजिएगा। अगले वीडियो में मैं फिर आपको दस प्रश्न दूंगा जो आपको आईटीआई में ज़रूर टकराते हैं।